देखिए अब तेल हो गया है, इसमें हम डाल देते हैं आधा स्पून ज़ीरा और ये तीन है खड़ी लाल मिर्च, इन सबको डाल के ऐसे फ्राई कर लेना है अच्छे से। अब फ्राई हो जाने के बाद हमें डालना है इसमें पहले ये टमाटर और प्याज। टमाटर प्याज को अच्छा सा हम सौटे कर लेंगे। उसके बाद ये हम डालेंगे थोड़ा सा धनिया पत्ता। आप चाहें तो अपने हिसाब से हरी मिर्च भी डाल सकते हैं, जितना आप तीखा खाना चाहें। अब देखिए ये फ्राई हो चुका है, अच्छा सा भुन गया है टमाटर प्याज। अब इसमें हम अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे और इसको अच्छे से ऐसे फ्राई कर लेना है। अच्छा फ्राई हो जाने के बाद हमें ये डालना है जो ये मसाले हैं, ये गरम मसाला, लाल मिर्च पिसी आधी चम्मच, आधा चम्मच हल्दी और स्वाद के अनुसार ये नमक है, कश्मीरी मिर्च है। इन सबको हम इसमें डाल देते हैं और इस तरीके से अच्छे से पका लेना है थोड़ा पाँच मिनट, लेकिन पानी नहीं डालना है, बिना पानी के ही इसको भूनना है हमें अच्छे से। देखिए काफ़ी अच्छे से भुन चुका है। अब इसमें जो मटर रखा हुआ है तो ये मटर हमें डालना है, ये ऐसे थोड़ा-थोड़ा करके। और मटर को डाल करके हमें फिर पानी डालना है। ये देखिए आधा कटोरी हम पानी डाल देते हैं और इसको ढक के रख देते हैं कम से कम दस मिनट के लिए मटर गल जाने के लिए। देखिए ये अच्छा सा पक गया है, हम दिखा देते हैं। देखिए अब आधे मटर गल चुके हैं। इसमें हम डालेंगे दही के दो चम्मच। ये दो चम्मच दही डालेंगे हम इसमें। ये मीठा दही है, बहुत ही ज़्यादा तीखा दही नहीं है और ना ही ज़्यादा तीखा दही लेना है इसमें। और इसमें ऐसे मिक्स कर देना है जब तक कि दही जो इसमें पूरा मिक्स हो जाए। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा पानी टेस्ट के अकॉर्डिंग वैसे।
हल्का सा पानी डालेंगे ताकि मटर जो थोड़े अधगले हैं वो गल जाए और इसको हम ढक के रख देते हैं। अब इन सारे अंडों को पानी में पका लेते हैं। और इसको ढक के रख देना है पाँच मिनट के लिए। अब सब एग पक गए हैं। अब इस कर देते हैं गैस को बंद और इन सबको अंडों को बाहर निकाल लेते हैं प्लेट में। देखिए अब सारे अंडों को हमने बाहर निकाल लिया है, ये बॉयल हो चुके हैं। देखिए ये सब्ज़ी अब पक गई है। अब अंडों को हम इसमें डाल देते हैं जो हमने अंडे बॉयल किए थे, और डाल करके इसको ऐसे थोड़ा सा मिक्स कर लेना है और फिर दो मिनट के लिए हमको इसको पका लेना है। देखिए अब सब्ज़ी पक गई है। अब इसको निकाल लेते हैं, डिश आउट कर लेते हैं अच्छे से। अब चाहें आप इसे देखिए कुलचे से खाएं या रोटी से खाएं। और ये देखिए कितना ही सॉफ्ट ये एग बना हुआ है, ये देखिए। और ऐसे करके ट्राई कर सकते हैं। हम्म, बहुत ही अच्छा बना है, यम्मी। चलिए आप भी ट्राई करिए, बनाइए। देखिए मटर और अंडे की सब्ज़ी बन करके तैयार है। आपने बहुत बार पनीर और मटर की सब्ज़ी खाई होगी, लेकिन एक बार ट्राई करिए मटर और अंडे की सब्ज़ी इतनी टेस्टी बन है कि आप उंगलियां तक चढ़ जाएंगे। चलिए फिर दूसरी डिश लेके आते हैं। लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। अल्लाह हाफिज़। कमेंट करिए, बताइए कैसी बनी हुई है।